मीडिया के भाईयों आप तब का बहुत धन्यवाद है और आपके माध्यम से हम गाजीपूर और पुर्वांचल की जन्ता को और खास तोर से इंडिया गट बंधन के सभी घटक दलों के कारेकरताओं को नेजाओं को इस चुगाओं में जो गाजीपूर 75 लोग सबाद छेतर स एक लाग 35 लग बगोतों से जो जीत हासिल हुई है जो 2019 के जीत के अंतर का रिकार्ड भी तोड़ दी है उसके लिए हम गाजीपूर की जन्ता को और इंडिया गट बंधन के से समंधित नेताओं कार करताओं को अपनी महिला टीम के नेताओं कार करताओं को बहुत बहुत हा समीक्षा आप कीजिए आपने मीडिया की बात कर रहा हूं उस मीडिया की बात कर रहा हूं जिसने 72 घंटा इस देश की जन्ता को बेचाइन कर दिया जिसने जूठा सर्वे ना यह साथ बहुत छोटी सी बाते हैं जिसने देश की जन्ता को जो फैसला जन्ता दे रही थी ठीक उसके विप्री अपने लोब में लालच में और खरियंत में सामिल हो करके जूठा जो प्रोपगंडा करने के लिए एक सर्वे और एक एक एग्जिट पूल जो जारी किया गया जिससे देश की जन्ता 72 गंटे तक बेचैन रही उसके लिए मुझे बहुत अफ्तोस है और कल भी हमने कहा था कि अपनी साख को बट्टा लगा करके अगर चौथे अस्तंब के लोग ऐसा कर रहे हैं तो उन्हें आगे आने वाले दिनों में पस्ताना चार सो आज उसकी हवा निकल गई आज भारती जन्ता पाटी अपने दम पर सरकार बनाने की स्थिती में नहीं है अब सहयोगी दलों की घीचा घाची शुरू है तो उधर के चानक के हैं अमित्सा इधर भी चानक के हैं अब उनका खेल देखिए अब खेल होने वाला है मात तो पहले पहली मात तो गोदी मीडिया की हो गई जिसने इस चुनाओ को पूरी तरह से जन्ता के मन पर दिमाग पर एक भरम बनाने के लिए अजीब माहोल बना दिया जहां धरातल पर सच्चाई यह है कि 200 सीट नहीं पहुँच रही भाजपा आप उसको 400 सीट देखा रहे हैं जूट की इमतहा है गाजीपूर भी जिता रहे हैं जहां सवाल लाखोट से हार रही भाजपा कितना पक्षपात करेंगे भाई कितना पैसा देते हैं अभी हमारा एक चैनल है टाइमसनाव उसकल तक अभी हद हो गई अपनी साख को कितने में बंदक रखते हैं भाई किस तरह से विश्वसिता खतम हो गई है यह शोशल मीडिया का जमाना है हर हाथ में मोबाइल है और को अभी बड़ी मीडिया के लोगों से यह चूख हुए मैं कल भी प्रेस कांफरेंस में यह बात कहा था अब पूरवांचल में किस तरह सफाया होने जा रहा है आज वो दृश्य आपके सामने है चंदवली को मैंने कहा था जीत रहा हूं जीत लिया हमने एनाल किया था बलिया आपने देख लिया फैसला जनता का फैसला हम भी हम एक्जिट पोल नहीं कर रहे थे हम अपने 50 साल के जीवन के अनुभाव के आधार पर कर रहे थे घोर्सी भी जीतेंगे लाल कंज भी जीतेंगे आजमगर भी जीतेंगे जौनपूर भी जीतेंगे मचिल चर जीतेंगे य आज समाजवादी पाटी इस देश में तीसरी सबसे बढ़ी पाटी बन गई, जिस समाजवादी पाटी कोkay exit-pol वालों ने अंड़र 10 कर दिया था, आज वो समाजवादी पाटी देश की तीसरी सबसे बढ़ी राजनितिक पाटी है, और वो भारती जनता पाटी जो विश्व क सबसे बड़ी पाटी है आज वो निर्भर है चंद्र बाबू नाइडू की खिरपा पर आज उसकी हालत खराब है और वो निर्भर है नितीश कुमार पर अब देखिए आने वाले दिनों में देखिए अब वो सरकार नहीं रह जाएगी इंडिया गडबंधन बहुत सा आपके इस एक्जिट पोल की वज़ा से जो भरम पहला विश्वर्षनियता पर आपके भी साख पर बट्टा लगा जनता को भी बेचैनी हुई परिशानी हो गया कितने लोगों को हाट अठाइक हो गया कितने लोगा अस्पताल में भरती हो गया मेरा साथी मुननन यादो हमको फोन इनको इनको बचाईए अब अब एक नाम लेकर के आपको मत कीजिए में नाम है मोदी पर सवाल कीजिए मैंने कल कहा था कि जीतेंगे भी तो अपनी जीत पर शर्मिन्दा होंगे कल कहा था हमारे प्रिस कांफरेंस में जीत एतनी होगी पीछे रहे दो राउंड तीन राउं शर्मिन्दा होंगे क्योंकि लक्ष था दस लाक से जीतने का विशुका सबसे बड़ा नेता और चुराओ गिंती के दवरान हार भी रहा है ये खबर फ्लैश होती थी कैसा लग रहा था जो नजारा था है उत्तर परदेश में कोई सीट आप मानने को तयार थे कोई सुनने क तयार था कि अमबेटकर नगर जीतेंगे हाद हो गई भगवान के नाम पर ओट मांगने वालों को भगवान का कोप ऐसा लगा कि आयोध्या की सीट भी हार गए फाइजाबाद की सीट पर अवधेश पर साथ समाजवादी पार्टी के परजब लहरा करके ये साबित कर दिये अमबेटकर नगर की सीट बारबकी प्तित ये गटबंधन जिस तरह से उत्तर परदेश में भारती जनता पाटी के सामने मोकाबले में एक मजबूत दिवाल बन के खड़ा हुआ है अब गिंती उल्टी शुरू हो गई उत्तर परदेश सरकार की आने वाले में देखिएगा नमबर उनका है और पूरी ताकत के साथ ये गटबंधन भारती जनता पाटी की जड़े खन के फेक देगा जिन्होंने नफरत की फजा बना दी जिन्होंने अहंकार के बल पर अन्याय के बल पर जनता को डरा करके उट लेने की कोशिस की जनता ने उनका मुहतोर जवाब दि अब काम हम आजे मत गिना ये काम हम से कुल उमीद रखिए जो हमारे बस का करेंगे हमारी लडाई बंद नहीं है अभी केतने लोग आप लोग जैसे तक कल ही है हमारी सजा करा रहे थे अगिंतियों ना होने दे रहे थे लेकिन बीस बार न्याय पालिका से और जनता की अदा हो गई अब जना देश को सुईकार कीजिए आप ही कहते थे तर्क देते थे ओबार सपा बसपा का गडबंधन नहीं एलिये जीतल नहीं हो इबरता गडबंधन नहीं के दूला खुट गड़ गई जितना ओठ था उतनी ओठ पहुच गया आप ही कहते थे कि आपको बिरता बुक्तार नहीं खाँ किया जवाब है आपके पास अपने मन में पूछिए आपको सवाल बताने वाले जो आपको सवाल बता रहे हैं उनसे पूछिए कि जनता ने इसका क्या जवाब दिया है जनता के जनादेश को सुईकार कीजिए आप आप चौते अस्तंभए आप दूसरा जीत जाए तो जातबाद हो गया और आप जीत जाए तो विकास जीत गया आप जीत ये तो विकास जीत गया और दूसरा जीत जाए तो जातबाद जीत गया